नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Cricket Addictor के एक और फैंटेसी 11 वीडियो में, जिसमें हम बात करने वाले हैं पंजाब किंग्स और सनराइजर्स हैदराबाद के बीच जो आईपीएल 2024 का तेईसवां मुकाबला खेला जाना है, इसकी फैंटेसी टीम इस वीडियो में तैयार करने वाले हैं। तो भैया वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी को एक काम करना है, फटाफट Cricket Addictor के यूट्यूब चैनल को जाकर सब्सक्राइब कर लेना है, उसके बाद इंस्टा और Facebook पेज पर भी फॉलो कर लेना ताकि आपको लगातार अपडेट्स मिलती रहे और फैंटेसी की वीडियोज़ आपके लिए रोज़ मैं लेके आता हूँ और इसमें लगातार हमें अच्छा रिजल्ट देखने को मिल रहा है। तो ऐसे ही प्यार बनाते रहिए, आपके लिए रोज़ ऐसी नई नई वीडियोस आपको लेके आते रहेंगे। पंजाब किंग्स और सनराइजर्स हैदराबाद का ये मुकाबला होने वाला है, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और वीडियो में बात करते हैं सबसे पहले इन दोनों मुकाब इन दोनों टीमों के बारे में पिछला मुकाबला कैसा रहा है। पंजाब किंग्स की बात करें तो वहां पर भैया शशांक सिंह और आशुतोष शर्मा ने जिस तरीके से गुजरात टाइटंस के सामने निचले क्रम में आके जिताया था, तो पंजाब की टीम वहां से थोड़ा कॉन्फिडेंस लेके आ रही है। सनराइजर्स हैदराबाद भी सीएसके की टीम को हरा कर आ रही है, तो दोनों टीमें पूरी कॉन्फिडेंस के साथ इस मैदान पर उतरेगी। ये मुकाबला चंडीगढ़ में खेला जाएगा, यानी कि पंजाब किंग्स के होम ग्राउंड पे ये मुकाबला होने वाला है। सनराइजर्स हैदराबाद भी काफ़ी तगड़ी फॉर्म में दिख रही है। पंजाब किंग्स ने भी टुकड़ों में अच्छा प्रदर्शन कराया, चाहे फिर डीसी के सामने हो या फिर पिछला मुकाबला जिस तरीके से इन्होंने जीटी के सामने खेला है, तो दोनों टीमें अभी तक बेहतरीन दिख रही हैं। पिछला मुकाबला जीत कर आ रही है, इस मुकाबले में भी दोनों टीमें जीत दर्ज करना चाहेंगी। तो आगे बढ़ते हैं। अब इन दोनों मुकाबलों की बात करी जाए तो यहाँ पे आप देखिए ये तेईसवां मुकाबला है, शाम साढ़े सात बजे से होगा, मंगलवार को ये मुकाबला खेला जाएगा। काफ़ी ताबड़तोड़ नौ अप्रैल को ये मुकाबला होना है। अब आगे बढ़ते हैं तो पिच रिपोर्ट की बात करें तो मुलानपुर का ये चंडीगढ़ में जो मैदान है, यहाँ पे काफ़ी बेहतरीन मुकाबले अभी तक हुए हैं। फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर यहाँ पे एक सौ चौहत्तर है, तो यानी कि यहाँ पे बैटिंग करना आपको आसान बनता है, बैटिंग के लिए अच्छी विकेट है यहाँ पे, है ना। पंजाब किंग्स और जो डीसी का मुकाबला हुआ था वहाँ पे एक सौ सतहत्तर रन बने थे पिछले मुकाबले में, यहाँ पे तो अच्छी विकेट है। और यहाँ पे देखिए पहले बैटिंग करते हुए टीम ने जीत हासिल करी थी, तो यानी कि अभी छोटा मतलब ज़्यादा मैचेस हुए नहीं है आईपीएल के, तो अभी नई विकेट है यहाँ पे, लेकिन बैटिंग के लिए काफ़ी अच्छी मानी जा रही है। और गेंदबाजी को भी देखा जाए तो यहाँ पे तेज गेंदबाजों को भी मदद मिलते हुए आपको दिख सकती है, क्योंकि नॉर्थ इंडिया में हम जैसे ही बढ़ते मोहाली की बात कर ले, धर्मशाला की बात कर ले या फिर चंडीगढ़ में, यहाँ पे थोड़े तेज गेंदबाजों को आपको ज़्यादा मदद मिलते हुए दिखती है। तो कहीं ना कहीं ये मुकाबला आपको एक बार फिर से बेहतरीन होता हुआ दिख सकता है। अब हेड टू हेड की बात करें तो पंजाब किंग्स और सनराइजर्स हैदराबाद की बात करें, यहाँ पे हेड टू हेड मुकाबले में पंजाब किंग्स केवल सात मुकाबले जीती है, जबकि चौदह मुकाबले यहाँ पे सनराइजर्स हैदराबाद की टीम ने जीते, यानी कि सनराइजर्स हैदराबाद का पलड़ा थोड़ा सा भारी दिख रहा है। और इस मुकाबले में भी क्योंकि सनराइजर्स हैदराबाद जिस जिस तरीके से इस सीजन में खेल रही है, एक बार फिर से पंजाब के ऊपर भारी होते हुए दिख सकती है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, Playing XI की तरफ नजर डालते कौन से खिलाड़ी इस बार खेलते हुए आपको दिखेंगे। पहले बात कर लेते हैं यहाँ पे पंजाब किंग्स की पॉसिबल Playing XI जो हो सकती है। शिखर धवन आपको कप्तान दिखेंगे, जॉनी बेस्ट्रो विकेट कीपर बल्लेबाज, उसके बाद तीन नंबर पर प्रभसिमरन सिंह होंगे। सैम करन, सिकंदर रजा पिछला मुकाबला खेल रहे हैं, लेकिन उतना कुछ खास प्रदर्शन आया नहीं है सिकंदर रजा का, तो एक बार उनसे बेहतरीन पारी की उम्मीद होगी। हालांकि लियम लिविंगस्टोन अगर फिट हो जाते तो शायद उनको भी मौका मिल सकता है। वहीं पर शशांक सिंह पिछले मैच के हीरो रहे थे, इकसठ रनों की उन्होंने पारी खेली थी ताबड़तोड़ अंदाज में, तो एक बार फिर से वो खेलते हुए आपको दिखेंगे। फिर जितेश शर्मा विकेट कीपर बल्लेबाज, आशुतोष शर्मा इंपैक्ट प्लेयर के तौर पर खेले थे, अगर पहले बैटिंग करते तो वो प्लेइंग में भी शामिल हो सकते। उसके बाद हरप्रीत बरार, कगिसो रबाडा, अर्शदीप सिंह आपको खेलते हुए दिखेंगे, जबकि हर्षद पटेल आपको एज ए इंपैक्ट प्लेयर के तौर पे भी दिख सकते हैं। अब सनराइजर्स हैदराबाद की Playing XI देखते हैं। अब यहाँ पे देखते हैं तो भैया इनकी तो पूरी Playing XI ताबड़तोड़ अंदाज में खेलते हुए दिख रही है। बैट्समैनों को ले लिया जाए या गेंदबाजों को भी, गेंदबाजों ने भी वापसी कर ली है। देखा जाए Playing XI तो यहाँ पे अभिषेक शर्मा खेलते हुए दिखेंगे, ट्रेविस हेड, उसके बाद एडन मार्करम तीन नंबर पे, मयंक अग्रवाल की छुट्टी कर दी गई है, वहीं पे ट्रेविस हेड होंगे, फिर एडन मार्करम, शहबाज अहमद होंगे, हेनरी क्लासन होंगे, नीतीश कुमार रेड्डी पिछला मुकाबला खेले थे, चौदह रन बनाए थे सीएसके के सामने, अब्दुल समद होंगे, पैट कमिंग्स, जयदेव उनादकट, भुवनेश्वर कुमार और टी नटराजन आपको खेलते हुए दिखेंगे। इनकी अब बॉलिंग और मजबूत दिख रही है टी नटराजन की वापसी के बाद से। अब यहाँ पे बढ़ते हैं की प्लेयर्स की तरफ, क्योंकि धीरे धीरे अब टीम बनाने का सिलसिला भी शुरू होगा। तो यहाँ पे की प्लेयर्स देख लेते हैं। पंजाब के अर्शदीप सिंह अभी तक अच्छी गेंदबाजी, मिली जुली गेंदबाजी करी है, चार विकेटें इन्होंने निकाले हैं चार मैचेस में, लेकिन पिछले मुकाबले में कोई विकेट हासिल नहीं कर पाए थे, महंगे भी साबित हो गए थे, तीन ओवर में तीस रन दे दिए थे। तो यहाँ पे थोड़ा सा अर्शदीप को कम बैक करने की जरूरत है। वो पावर प्ले में जो इनके विकेटें आती है, डेथ ओवर में जो ये विकेट निकालते हैं, उसकी जरूरत है अगर पंजाब किंग्स को यहाँ पे बेहतर करना है तो, क्योंकि शुरुआत में अभिषेक शर्मा और आपको ट्रेविस हेड बल्लेबाजी करते हुए दिखेंगे, जो कि दोनों ही ताबड़तोड़ अंदाज में खेल रहे हैं, तो वहां पे अर्शदीप का फॉर्म बहुत जरूरी है। साथ में कगिसो रबाडा जो अभी तक हर मैच में आपको विकेट लेते हुए दिख रहे हैं, विकेट टेकिंग गेंदबाज है अगर देखा जाए पंजाब किंग्स के लिए, तो कगिसो रबाडा का भी वही फॉर्म जारी रहना जरूरी है। जॉनी बेस्ट्रो बाईस बयालीस रन पिछली दो पारियों में बनाए हैं, लेकिन इनसे और बेहतर पारी की उम्मीद हम करते हैं जॉनी बेस्ट्रो, क्योंकि ताबड़तोड़ पारी खेलते वो बीस बाईस गेंदों पे ये ना सीधा साठ सत्तर वाली पारी इनसे उम्मीद करते हैं, लेकिन उस तरीके की अभी पारी आई नहीं है। तो जॉनी बेस्ट्रो से भी की प्लेयर तो हैं भैया, ओपन करते हैं शिखर धवन के साथ, अच्छी पार्टनरशिप करते हैं, तो एक बार फिर से वैसी पार्टनरशिप की जरूरत होगी। शिखर धवन की बात करें सत्तर पैंतालीस बाईस, पिछला मुकाबला खास नहीं रहता, एक रन पे आउट हो गए थे, तो शिखर धवन अगर शुरुआत दिलाते हैं तो शिखर धवन की टीम थोड़ी बेहतर पोजीशन में पहुंचती है। तो शिखर धवन का रन बनाना बहुत जरूरी है एज ए कैप्टन। उसके बाद सैम करन बैटिंग से वो तिरसठ रन की पारी आई थी, उसके बाद बैटिंग में कुछ खास नहीं हुआ, लेकिन विकेटें ये निकाल रहे हैं, तो ऑलराउंडर है, तो सैम करन का वो काम जो है कि बैटिंग और बॉलिंग दोनों से इनको विकेटें निकालना और रन बनाना, तो वो कहीं ना कहीं एक बार फिर से ये करना चाहेंगे अपनी टीम के लिए। उसके बाद सनराइजर्स हैदराबाद की अगर बात करी जाए तो यहाँ पे टी नटराजन दो ही मुकाबले खेले लेकिन चार विकेटें निकाली, पहले मुकाबले में तीन और पिछले मुकाबले में एक विकेट निकाले थे। तो टी नटराजन जिस तरीके से गेंदबाजी करते हैं डेथ ओवर में, खास करके इनकी यॉर्कर्स काफ़ी शानदार होती है, तो इनको भी आप अपनी टीम में रख सकते हैं, अच्छे एसेट होते हैं ये, अच्छा पॉइंट्स आपको दिला के जाते हैं। उसके बाद शहबाज अहमद बात करी, अच्छे ऑलराउंडर है, आरसीबी की तरफ से आए थे, यहाँ पे ट्रेड होके आए थे और आरसीबी के वहाँ से बेहतर प्रदर्शन यहाँ पे एसआरएच में वो करते हुए दिख रहे हैं। तो ये अच्छी बात है कि शहबाज अहमद यहाँ पे थोड़ा बेहतर करते हुए दिख रहे हैं। ट्रेविस हेड बासठ, उन्नीस और इकतीस रनों की पारी खेली है, तो ट्रेविस हेड भी उसी तरीके की धमाकेदार शुरुआत कर रहे हैं। हालांकि इनका कैच भी छूटता रहता है, लेकिन उसके बाद ये मौका नहीं देते। तो ट्रेविस हेड अगर भैया मौका दिया तो ये फिर छोड़ने वाले नहीं है। उसके बाद पैट कमिंग्स हर मुकाबले में ये कप्तान विकेटें ले रहा है, हर मैच में इसके देखिए अभी तक इसने पांच विकेटें निकाली हैं चार मैचेस में, और हर मैच में इसकी विकेट है। डेथ ओवर मिडल ओवर्स में गेंदबाजी करने आते हैं, काफ़ी अच्छे तरीके से इकोनॉमिकल रहते हैं और विकेट लेके चुपचाप से अपना काम करके निकल जाते हैं। तो ये बड़ी अच्छी बात है, पैट कमिंग्स की कप्तानी अच्छी देखने को मिल रही है। साथ में एडन मार्करम पिछला मुकाबला पचास रन बनाए थे, अच्छी बैटिंग करी थी वहां पे, तो अच्छी क्रिकेट खेलकर आ रहे हैं। सीएसके के सामने अच्छी बैटिंग करी थी। उसके बाद अभिषेक शर्मा सैंतीस रन तूफानी पारी खेली थी। मार्करम में पचास रन बनाए थे, लेकिन player of the match Abhishek Sharma को मिला था। उनकी सैंतीस रन की जो उन्होंने पारी खेली थी ना, जो पावर प्ले में ही उन्होंने धुआं उड़ा दिया था, तो वो कहीं ना कहीं अभिषेक शर्मा की पावर देखने को मिल रही है। बत्तीस, तिरसठ, उनतीस, सैंतीस रनों की अभी तक इन्होंने पारी खेली है, जो कि लाजवाब तरीके से खेल रहे हैं अभिषेक शर्मा। तो इनकी अगर इनको आप अपनी टीम में लेते हैं तो ये कहीं ना कहीं आपके लिए एक बहुत बेहतर चॉइस हो सकते हैं। उसके बाद भैया हेनरिक क्लासन का नाम आता है। अब ये क्लासन ऐसा बल्लेबाज है, पिछले मैच में बस दस रन बनाने की जिसको जरूरत पड़ी थी, लेकिन ये जब अगर ऊपर बैटिंग करने आ गया, चार नंबर पर आते हैं बैटिंग करने, चार पांच पे आते हैं, अगर वहां पे इनको थोड़ा ज़्यादा ओवर्स मिल गए तो ये फिर अस्सी तिरसठ रनों वाली पारी खेलते हैं, जिस तरीके से मुंबई के सामने खेला था, केकेआर के सामने खेला था, तो पंजाब के सामने भी एक बार फिर से हेनरिक क्लासन का वो खूंखार सा रूप हमें देखने को मिल सकता है, है ना, तूफानी पारी एक बार फिर से हमें देखने को मिल सकती है। तो ये हो गई की प्लेयर्स की बात जिन्हें हम अपनी टीम में रखना चाहेंगे। अब स्मॉल लीग की बात कर लेते हैं कि स्मॉल लीग में हमें कौन से खिलाड़ी जरूरत है, जो कौन से खिलाड़ी अभी तक सबसे ज़्यादा पॉइंट्स दिला के आए हैं उनके बारे में देखा जाए तो पंजाब किंग्स की तरफ से सैम करन है, जिन्होंने दो सौ अड़तालीस फैंटेसी पॉइंट अभी तक जिताए हैं। तो यानी कि सैम करन ऐसे खिलाड़ी बनते हैं जिनको आप स्मॉल लीग में भरोसा कर सकते हैं। साथ में शिखर धवन दो सौ दस पॉइंट है, रन बनाना जानते हैं, रन बना रहे हैं लगातार, पिछला मुकाबला नहीं बना पाए थे लेकिन अब होम ग्राउंड पे खेल रहे हैं, तो यहां पे शिखर धवन फिर से रन बनाते हुए आपको दिख सकते हैं। जबकि सनराइजर्स हैदराबाद के लिए हेनरिक क्लासन दो सौ पचहत्तर पॉइंट, अभिषेक शर्मा दो सौ उनहत्तर पॉइंट। तो इन दोनों खिलाड़ियों को तो बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है। एज ए विकेट कीपर आपको हेनरिक क्लासन अपनी टीम में ले लेना है और बल्लेबाज के तौर पर अभिषेक शर्मा बॉल भी डाल लेते, पिछले मैच में एक ओवर भी डाला था, तो ये आपके लिए अच्छी चॉइस हो सकते हैं स्मॉल लीग के लिए भी और ग्रैंड लीग के लिए भी। लेकिन ग्रैंड लीग में ऐसे कौन से खिलाड़ी हैं जो थोड़े से रिस्की हो सकते हैं? पहले पंजाब किंग्स की बात करें तो यहाँ पे सिकंदर रजा हो सकते हैं भैया। सिकंदर रजा क्यों? क्योंकि अभी तक केवल सत्रह पॉइंट जिताए हैं अपने टीम के लिए। और यहाँ पे आशुतोष शर्मा का भी नाम है, लेकिन मैं मानूंगा कि आशुतोष शर्मा नीचे बल्लेबाजी करने आते हैं, इस वजह से थोड़ा सा रिस्क है कि नीचे बल्लेबाजी करने आएंगे तो उतना ओवर मिलेंगे या नहीं मिलेंगे, उतनी गेंदें मिलेंगी या नहीं मिलेंगी, इस वजह से रिस्क है। और हर्षल पटेल के साथ भी भैया फॉर्म नहीं चल रहा, वो चालीस पैंतालीस रन लगातार अपने ओवर्स में देते हैं, विकटें आ नहीं रही है। अगर दो तो दो दो तीन तीन विकटें आए तो फिर हम रखें भी, तो उनके साथ भी थोड़ा सा रिस्क है, इसीलिए हर्षल पटेल, आशुतोष शर्मा और साथ में सिकंदर रजा, ये आपके लिए पंजाब किंग्स की तरफ से थोड़े से ग्रैंड लीग में रिस्की हो सकते हैं। उसके बाद एसआरएच पे नजर डाले जाए तो यहाँ पे नीतीश कुमार रेड्डी, क्योंकि नीचे बल्लेबाजी करने आते हैं, गेंदबाजी इनसे कराई नहीं जा रही है। भुवनेश्वर कुमार अभी तक इकतालीस पॉइंट दिलाए हैं, लेकिन भुवनेश्वर कुमार का फॉर्म थोड़ा सा ऊपर नीचे रह रहा है, इस वजह से इनके साथ जाना थोड़ा सा रिस्की लग रहा है कि पिछले मुकाबले में तो अच्छी गेंदबाजी कर दी थी, लेकिन इनका कब अगला मुकाबला खराब हो जाएगा ये पता नहीं है। वो निरंतरता नहीं दिख रही है इनकी परफॉर्मेंस में, जिसकी वजह से थोड़ी सी दिक्कत है, थोड़ी सी रिस्क है। हालांकि आप भुवनेश्वर कुमार के साथ जा सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं। अब आगे बढ़ा जाए तो भैया फैंटेसी टीम अब देख लिया जाए, फैंटेसी टीम किस तरीके की बनेगी। सबसे पहले हमें विकेट कीपर बल्लेबाज चुनने हैं, तो विकेट कीपर के पास हमारे पास बड़ी दो अच्छी चॉइस है, हेनरी क्लासन और जॉनी बेस्टो। जितेश शर्मा भी है लेकिन बल्लेबाजी नीचे आती है, वही एक दिक्कत है। लेकिन हेनरी क्लासन और जॉनी बेस्टो को लेंगे क्योंकि जॉनी ओपन करने आते हैं और हेनरी क्लासन तो मिडल ऑर्डर में आएंगे तो भैया वो तूफान ही उड़ा देंगे। तो इन दोनों को आपको लेना है अपनी टीम में। उसके बाद बैटर्स की बात करी जाए, अभिषेक शर्मा को बिल्कुल भी मत छोड़िएगा, अभी तक एकदम तूफानी शुरुआत कर रहे हैं। उसके बाद शिखर धवन, ट्रेविस हेड और प्रभ सिमरन को आप अपनी टीम में रख सकते हैं एज अ बैट्समैन। उसके बाद ऑलराउंडर की बात करें तो यहाँ पे सैम करन हो सकते हैं और एडन मार्करम, ये दो खिलाड़ी आपके लिए ऑलराउंडर के तौर पे बड़े ही परफेक्ट बैठेंगे। उसके बाद बॉलिंग की बात करें, क्योंकि यहाँ पे थोड़े तेज गेंदबाजों को मदद मिलती है, तो अर्शदीप सिंह, कगिसो रबाडा पंजाब किंग्स की तरफ से आप अपनी टीम में रखिए, जबकि पैट कमिंग्स को सनराइजर्स हैदराबाद की तरफ से आप रख सकते हैं। या तो आपको चॉइस लेनी है तो आप वहां पर भुवनेश्वर कुमार भी हैं, टी नटराजन भी है, इन दोनों में से भी किसी को आप अपनी टीम में रख सकते हैं। तो ये पहला कॉम्बिनेशन था। फाइनल टीम आपको पता है कहां मिलने वाली है, फाइनल टीम आपको मिलने वाली है यूट्यूब चैनल पे, जब हम मैच से पहले लाइव जुड़ेंगे तो वहां पर आपको फाइनल टीम बना के देते हैं फैंटेसी की, वहां पे जुड़ना मत भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट जाके सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको लाइव में भी नोटिफिकेशन मिल जाए। उसके लिए आपको क्या करना है, बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि फटाफट आपको नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और अब हमारे साथ लाइव जुड़े और आपको एक बेहतरीन टीम मिल जाए। तो उसके लिए आपको Cricket Addictor के चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको ये टीम पसंद आई होगी और आपके काम आएगी। इसके बाद आपसे अगली वीडियो में मुलाकात करेंगे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।